नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। इस देश की महिलाएँ और खास तौर से अंतर्राष्ट्रीय मंच पर देश का गौरव ऊँचा करने वाली महिलाएँ जंतर मंतर पर बैठी हुई हैं। वह मोदी जी से और मोदी सरकार से अपील कर रही हैं कि जिस शख्स को वो बचा रहे हैं, जो भाजपा सांसद हैं, उनके खिलाफ इतने लंबे समय से कार्रवाई क्यों नहीं की? ये महिला पहलवान सीधे सीधे देश और दुनिया के सामने जो तथ्य रख रही हैं, उन पर अगर आज भी मोदी जी की और उनकी सरकार की निगाह नहीं जाती, उसे वो अनसुना करते हैं, तो किस तरह से वो सेलिब्रेट करेंगे मदर ऑफ डेमोक्रेसी? आज सबसे बड़ा सवाल देश के सामने यही है। दोस्तों, ये हम सब के लिए गहरी चिंता का विषय है कि आखिर क्यों इन तमाम महिलाओं को, इन तमाम लड़कियों को, खिलाड़ियों को दोबारा जंतर मंतर पर बैठना पड़ा, क्यों रात वहाँ काटनी पड़ी, क्यों ओलंपिक मेडल जीतने वाले, क्यों कॉमनवेल्थ मेडल जीतने वाले, क्यों विश्व चैंपियनशिप जीतने वाले, ये तमाम खिलाड़ी सड़कों पर क्यों हैं? वजह बहुत साफ है। इनका सीधा सीधा कहना है कि जिस तरह से पूरा का पूरा कुश्ती महासंघ और उनके अध्यक्ष यौन शोषण करते रहे हैं और उन्हें इम्प्यूनिटी मिली हुई है क्योंकि वो भाजपा के सांसद हैं। दबंग सांसदों में गिने जाते हैं बृजभूषण सिंह, और उनके खिलाफ यह पहली मर्तबा नहीं है, दूसरी बार ये तमाम लोग जुटे हैं जंतर मंतर पर। और देखिए, मोदी सरकार पूरी तरह से नदारत है, वह भी तब जब इस बार सात महिला खिलाड़ियों ने, सात महिला पहलवानों ने खुद जाकर अपनी कंप्लेन दर्ज कराई। देश की राजधानी दिल्ली में यह सब हो रहा है। उन्होंने कंप्लेन दर्ज कराई जिसमें ब्यौरा दिया कि किस तरह से ये शख्स जो लगातार कैमरे पे बना रहता है वह यौन शोषण करता रहा और उसके खिलाफ कोई कार्रवाई, कोई ठोस कार्रवाई नहीं हुई, FIR तक नहीं होती है। यह देश के लोकतंत्र का हाल है। और ऐसे में जब बजरंग पुनिया कहते हैं कि देखिए, अगर आज हम अपनी बहन बेटियों के लिए नहीं खड़े हुए तो किसी के लिए नहीं खड़े हो सकते। हम सब जानते हैं साक्षी मलिक को, हम सब जानते हैं vineshphogat को। अब देखिए इनकी तस्वीरें, इनकी तस्वीरें मोदी जी के साथ हैं। जब इन्होंने मेडल जीता, दुनिया में देश का नाम रोशन किया, तब तो मोदी जी इनके साथ फोटो खिंचवाने पहुँचे। लेकिन देखिए, तीन चार महीने से ये तमाम महिलाएँ और उनके साथ पुरुष पहलवान भी सड़कों पर उतरे हुए हैं और सड़कों पे उतरकर सिर्फ और सिर्फ तथ्यों के साथ दिन तारीख भी बता रहे हैं। ये लोग सब कुछ कह रहे हैं कि किस तरह से बृजभूषण ने यौन उत्पीड़न किया, उनका आरोप है ये। और इसके बाद देखिए कि 23 जनवरी को, इसी साल 23 जनवरी को तमाम जब दबाव बढ़ा तब केंद्र सरकार ने एक कमेटी बनाई। कमेटी की अध्यक्ष मैरी कॉम, जिन्होंने बॉक्सिंग में अंतर्राष्ट्रीय ख्याति हासिल की, और उनकी रिपोर्ट इस महीने सरकार के पास पहुंच गई। इन लोगों का कहना है कि रिपोर्ट आने के बाद रिपोर्ट को सार्वजनिक नहीं किया जा रहा, और इसी दौरान जब कमेटी बैठी हुई थी उस दौरान भी इन तमाम महिला खिलाड़ियों के खिलाफ दूसरे ढंग से खबरें लीक हो रही थीं, जिसे लेकर ये दोबारा फरवरी में भी पब्लिक डोमेन में गई, लोगों को कहा कि सही ढंग से काम नहीं हो रहा। कितनी विडंबना है कि इस समय देश में दो महिला खिलाड़ी जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय ख्याति हासिल की, सांसद रही हैं, एक सांसद हैं, लेकिन वे तमाम, चाहे मैरी कॉम हो चाहे पीटी उषा हो, जब महिला खिलाड़ी सड़कों पर उतरे हुए हैं उनके समर्थन में वे सामने नहीं आ रही। और वह भी तब जब देश का कानून बहुत साफ-साफ शब्दों में कहता है कि अगर महिलाएं यौन शोषण का आरोप लगाती हैं तो उस शख्स के खिलाफ एक नियमित अवधि में कार्रवाई होनी चाहिए, उसे पावर सेंटर से दूर किया जाना चाहिए और FIR बुनियादी चीज है। लेकिन यहां सबके सामने पूरे की पूरी प्रक्रिया की अवहेलना की जा रही है। वजह बहुत साफ, यह शख्स जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है यह भाजपा का सांसद है और 2011-12 से इस एसोसिएशन का अध्यक्ष है, यानी पावर सेंटर है। हम यहां सवाल पूछना चाहेंगे कि वह मीडिया जो लगातार बुलडोजर के पक्ष में बैटिंग करता है, बताता है कि इंस्टेंट जस्टिस चाहिए, वे सारा का सारा मीडिया यहां कोई पड़ताल करते हुए नजर नहीं आता। वे इन तमाम महिला पहलवानों के पक्ष में खड़े होकर सच को उजागर करने नहीं आता। वजह, वजह शायद हम सबको पता है कि यहाँ पर ये महिलाएं और उनके साथ जो पुरुष पहलवान खड़े हुए हैं वे साफ शब्दों में कह रहे हैं कि ये जो पूरा सिस्टम है ये महिला विरोधी है, महिलाओं के यौन शोषण को पल्लवित पुष्पित करने वाला है।
देखिए, ये जो ट्वीट किया vineshphogat ने कि पोडियम से फुटपाथ तक, क्या देश में अब यही अंजाम रहेगा तमाम महिला खिलाड़ियों का? मोदी जी, इन तमाम सवालों का जवाब सिर्फ और सिर्फ आपको देना है। अगर यह हाल है महिला सुरक्षा का, अगर यह हाल है इन तमाम नामचीन महिला खिलाड़ियों का, तब हम सोच ही सकते हैं कि आम महिला जब यौन शोषण, यौन उत्पीड़न का आरोप लगाती है तो उसे किस तरह के माहौल से गुजरना होगा। मोदी जी, क्या आप यह बताना चाहते हैं महिलाओं को कि वे आपके सांसदों, आपके नेताओं के खिलाफ आरोप ना लगाएँ? क्योंकि यहां पर साफ दिखाई दे रहा है कि आपकी जो तमाम जांच एजेंसियां हैं, चाहे ईडी हो, सीबीआई हो, पुलिस हो, वह सब सक्रिय सिर्फ और सिर्फ तब होती है जब मामला विपक्ष को लेकर होता है। यहां इस मामले में FIR दर्ज कराने के लिए अगर इन महिला खिलाड़ियों को सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाना पड़ रहा है तो मामला बहुत साफ है कि आपके यहां कानून का राज संकट में है। दोस्तों, पिछले कुछ समय से हम बहुत साफ-साफ देख रहे हैं कि देश तो एक है लेकिन विधान एक नहीं है, यानी एक ही ढंग से कानून, प्रक्रिया और तमाम सिस्टम काम नहीं करते। एक तरफ दिखाई देता है कि देश की राजधानी दिल्ली में महिला खिलाड़ी अपील कर रहे हैं FIR दर्ज कराने की, और वहीं देखिए कर्नाटक, जी हां कर्नाटक, जहां चुनावी संग्राम जोरों से चल रहा है, वहां पर इंडियन एक्सप्रेस की एक अहम खबर सामने आई है जिसके मुताबिक भाजपा सरकार ने सांप्रदायिक हिंसा और नफरती भाषण के 385 मामले बंद कर दिए चुटकियों में। इसके लिए बस 7 सरकारी आदेश जारी किए। और शायद जब मैं ये खबर आपको बता रही हूं, आपके दिमाग में उत्तर प्रदेश आ रहा होगा। निश्चित तौर पर हम सब जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकार ने मिसाल कायम की कि तमाम मामले खुद जो योगी जी के खिलाफ थे वे सब रफा दफा कर दिए गए, सब बंद कर दिए गए। लेकिन यहां देखिए कर्नाटक से जो खबर आई है, अगर उसे आप चुनाव में जो चल रहा है उस संदर्भ में देखें तो बहुत बड़ी तस्वीर सामने आती है। यहां पर सांप्रदायिक हिंसा फैलाने के जो मामले बंद किए गए, जो केस बंद किए गए, आप जानते हैं उनसे कितने लोगों को फायदा हुआ? 1000 आरोपियों को फायदा मिला। और ये महज इत्तेफाक नहीं है, इन आरोपियों में भाजपा के सांसद, विधायक और अनगिनत कार्यकर्ता और जो बाकी संगठन भी हैं, चाहे बजरंग दल हो, चाहे राम सेना हो, तमाम दलों के लोग शामिल हैं। इसमें खास ध्यान देने की बात है कि इन तमाम 385।
पचासी मामलों में से 45 मामलों का रिश्ता है उत्तर कन्नड़ा से। वह इलाका जहां भारतीय जनता पार्टी, आरएसएस और उसके अनगिनत संगठन बहुत लंबे समय से काम कर रहे हैं। और यहां देखिए किस तरह से जो उग्र दक्षिण पंथ है उसने एक साधारण सी दुर्घटना के मामले को किस तरह से सांप्रदायिक तूल दिया था। ये खबर ध्यान से देखिए। यह मामला था एक नौजवान परेश मिस्ता की हत्या का, जिसे बताया गया था कि मुसलमानों ने उसकी हत्या की गई। जबरदस्त उपद्रव मचा, बड़े पैमाने पर हिंसा हुई, बड़े पैमाने पर सांप्रदायिक तनाव हुआ और फिर सीबीआई जांच में यह मामला सामने आया कि दरअसल इस शख्स की मौत एक दुर्घटना से हुई। और देखिए वे तमाम लोग, वे तमाम लोग जो सांप्रदायिक हिंसा फैला रहे थे, जो उग्र भाषण दे रहे थे, जो मुसलमानों को बुरा भला कह रहे थे, जिनके खिलाफ खुद भारतीय जनता पार्टी की सरकार के तहत पुलिस ने मामले दर्ज किए थे, वे सारे मामले बंद हो गए। कर्नाटक चुनाव में जिस तरह से एक के बाद एक दांव खेले जा रहे हैं और खास तौर से भारतीय जनता पार्टी लगातार उग्र तेवर अख्तियार कर रही है, नेता उग्र से उग्र बयान दे रहे हैं, उससे एक बात तो कम से कम साफ हो गई है कि जमीन खिसक रही है। जमीन में जिस तरह से उन्होंने नफरत फैलाने के लिए कर्नाटक का इस्तेमाल किया था, बड़े पैमाने पर सांप्रदायिक विद्वेष के बीज बोए थे, उससे फिलहाल अभी तो भारतीय जनता पार्टी को बहुत बड़े पैमाने पर कामयाबी हासिल होती दिखाई नहीं दे रही। हालांकि अभी बहुत बड़ा समय बाकी है, 10 तारीख को यहां वोट पड़ने हैं। लेकिन एक बात जो याद रखनी जरूरी है कि किस तरह से उन तमाम गुनाहगारों को बरी कर दिया गया, उनके मामले ही खत्म कर दिए गए जिन्होंने इस राज्य को जलाने की साजिश रची थी या उस साजिश का हिस्सा थे। शायद यह बात तमाम मतदाताओं के दिमाग में रहनी बहुत जरूरी है। इसी क्रम में यह खबर और भी दिलचस्प है। यह खबर आई है महाराष्ट्र से। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के इलाके ठाणे से इसका ताल्लुक है। अब आप देखिए, ठाणे में 10 महीने के भीतर 25 FIR होते हैं। जी हाँ, 25 FIR, और वे सारे के सारे एकनाथ शिंदे के जो राजनीतिक विरोधी हैं, उनके ऊपर किए गए हैं। बहुत दिलचस्प बात है कि इसमें अधिकांश मामले ऐसे हैं जो बैनर, पोस्टर या सोशल मीडिया पर शिंदे जी के खिलाफ कुछ शब्द बोलने पर है। हमने इससे पहले भी देखा था कि किस तरह से नौजवान जो रैपर्स हैं, जो सीधे-सीधे बात कर रहे हैं भ्रष्टाचार की, उनके खिलाफ मामले दर्ज किए गए। यानी बहुत मामला साफ है कि एक तरफ देश की राजधानी में FIR दर्ज नहीं होती, वहीं कर्नाटक में FIR दर्ज होती है और उसके बाद मामला बंद कर दिया जाता है, और महाराष्ट्र में राजनीतिक विरोधियों को सबक सिखाने के लिए FIR होती है। ये वो मामले नहीं हैं जहां पर ईडी, सीबीआई या बाकी जांच एजेंसियां पहुंच रही हैं, क्योंकि उनके बारे में अब खेल बहुत खुला हो गया है। और इसी क्रम में ये देखिए कि हेडिंग कैसे बदलती है, या हेडिंग बदलने के लिए जो मशक्कत की जा रही है वह कितनी पावरफुल है, कितनी शक्तिशाली है, क्योंकि यह सारा खेल अवधारणा का है, सॉफ्टवेयर बदलने का है। कुछ मिसाल आपके साथ मैं साझा करना चाहूंगी। इस देश ने और दुनिया ने देखा कि किस तरह से हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई, जिसने मोदी जी के बहुत खास गौतम अडानी जी पर भ्रष्टाचार और बड़े पैमाने पर गलत प्रैक्टिसेस करने का आरोप लगाया, कई तथ्य दिए। मोदी जी घिर गए, संसद में जबरदस्त बहस हुई। उसके बाद हमने देखा कि किस तरह से कांग्रेस नेता राहुल गांधी जब बोल रहे हैं उन पर हमला हुआ। और इसी बीच आप देखिए अमृतपाल फलक पर आते हैं, वही जिनकी अभी गिरफ्तारी हुई, उन्हें लेकर पूरा का पूरा माहौल एक नए भिंडरावाला पैदा हुए हैं। पूरी पंजाब सरकार को निशाने पर घेरा गया। और उसके बाद 23 मार्च को राहुल गांधी को सूरत कोर्ट दोषी करार देता है। अवमानना के मामले में सुनवाई होती है और सारा का सारा मामला सामने आता है, उनकी सदस्यता संसद से खारिज कर दी जाती है। और ठीक उसके बाद आप देखिए हमारे टीवी स्क्रीन्स पर प्रकट होते हैं अतीक जी। जी हाँ, वही अतीक जिनका लाइव एनकाउंटर हम सब ने देखा। 26 मार्च को अतीक की पेशी साबरमती से प्रयागराज, और देखिए किस तरह से मीडिया पगलाया सा घूमता रहता है, मिनट मिनट की खबर देता रहता है। राहुल गांधी और सारा मामला नेपथ्य में चला जाता है। और इसके बाद जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल सतपाल मलिक एक बहुत अहम खुलासा करते हैं। 14 अप्रैल को वो एक विस्फोटक इंटरव्यू देते हैं, करण थापर को वायर उसे दिखाता है और मीडिया में ब्लैकआउट हो जाता है। मीडिया में कहीं से कोई खबर नहीं, कोई एडिट नहीं, कोई मीडिया डिबेट नहीं। वजह, सतपाल मलिक खुलेआम कहते हैं कि जिस तरह से पुलवामा हुआ, जिसमें 40 सैनिक शहीद हुए, वे बचाए जा सकते थे। मोदी सरकार पर बहुत बड़े सवाल पेश करते हैं। पंद्रह को, पंद्रह अप्रैल को कांग्रेस इस पर संवाददाता सम्मेलन करती है, खबर आती है, लेकिन शाम तक फिर हेडिंग बदल जाती है। अतीक की हत्या चारों तरफ छा जाती है, जिसका लाइव टेलीकास्ट जो उस समय मीडिया करना चाहता था, जब उन्हें साबरमती से लेकर यहां लाया जा रहा था प्रयागराज, वह दोबारा मौका मिलता है मीडिया को। और तब से लेकर आज तक अतीक, अतीक और अतीक। अतीक की पत्नी, उनको जिस तरह से मीडिया पेश कर रहा है, जिस तरह से लेडी डॉन बना रहा है, और सारी खबरें सिर्फ और सिर्फ अतीक और बाहुबली की ओर। यही मीडिया भूल जाता है कि जब एक बाहुबली, एक भाजपा सांसद, एक पावर सेंटर के खिलाफ महिला पहलवान बैठे हुए हैं, बैठी हुई हैं, तो वह भी एक बड़ी खबर है जिसमें वो ड्रोन कैमरा चला सकते हैं, जिसमें वो घर के अंदर जा सकते हैं, जिसमें वो इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं। लेकिन नहीं, ये जो खबरें हैं, ये जो हेडिंग बदलने का खेल है, तमाम हेडिंग ऐसी जो मोदी जी को सूट करती हो। जब चीते लाए जाते हैं तब वो सूट करने वाली खबर है, जब चीतों की मौत होती है तब वे खबर से गायब होते हैं। और दोस्तों, एक बहुत अहम सवाल, आप भी सोच रहे होंगे कि आखिर क्यों डार्विन की जो इवोल्यूशन थ्योरी है उसे एनसीईआरटी के पाठ्यक्रम से बाहर कर दिया गया। हम सब जानते हैं कि एनसीईआरटी में रैशनलाइजेशन का दौर चल रहा है, कभी ये मुगलों को बाहर करते हैं और शायद कल हो सकता है कि हमारे आपके बच्चे फिजिक्स पढ़ें लेकिन न्यूटन जी को गायब कर दिया जाए। वजह बहुत साफ है, मोदी जी और इनका पूरा का पूरा निज़ाम जानता है और शायद चाहता है कि ये जो नया इवोल्यूशन चल रहा है, बदला, हिंसा और न्याय को ज़मींदोज करने का, यह इवोल्यूशन ही हमारे और आपके बच्चे भविष्य को देखें और भविष्य की ओर इसी के साथ बढ़ें। क्या ज़रूरत है तर्क की, क्या ज़रूरत है विज्ञान की और क्या ज़रूरत है न्याय की। शुक्रिया।